T20 विश्व चैंपियन Team India को BCCI ने 125 करोड़ रुपए प्राइजमनी दिया है। BCCI सेक्रेटरी जय शाह ने कहा था कि खिलाड़ियों, सपोर्ट स्टाफ, कोच और चयनकर्ताओं के बीच ये प्राइज मनी बांटी जाएगी। ऐसे में सवाल है कि किस खिलाड़ी को कितनी रकम मिलेगी। अब इसे लेकर BCCI ने साफ कर दिया है कि किस खिलाड़ी को कितनी प्राइज मनी मिलने जा रही है। 125 करोड़ रुपए की प्राइज मनी के बंटवारे को लेकर बड़ी खबर सामने आई है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इस प्राइज मनी में से 15 सदस्यीय टीम के सभी खिलाड़ियों को पाँच पाँच करोड़ रुपए मिलेंगे। इसके अलावा विजेता टीम के हेड कोच राहुल द्रविड़ को भी पाँच करोड़ रुपए हासिल होंगे। वहीं batting coach Vikram Rathour, fielding coach T Dilip और बॉलिंग कोच पारस म्हाम्ब्रे को ढाई ढाई करोड़ रुपए की प्राइज मनी मिलेगी। भारतीय टीम के तीन फिजियो, तीन थ्रो डाउन स्पेशलिस्ट, दो मसाज थेरेपिस्ट के अलावा स्ट्रेंथ एवं कंडीशनिंग कोच को भी दो दो करोड़ रुपए मिलेंगे। जबकि अजीत अगरकर की अगुवाई वाली पांच सदस्यीय चयन समिति के प्रत्येक मेंबर को एक एक करोड़ रुपए मिलेंगे। चार रिजर्व खिलाड़ियों रिंकू सिंह, शुभमन गिल, आवेश खान और खलील अहमद को भी एक एक करोड़ रुपए मिलने जा रहे हैं। बता दें कि T20 world cup में भाग लेने गए भारतीय दल में कुल बयालीस लोग थे। इनमें टीम के वीडियो एनालिस्ट, टीम के साथ यात्रा करने वाले BCCI के स्टाफ मेंबर्स, मीडिया अधिकारी और टीम के लॉजिस्टिक्स मैनेजर भी शामिल है। बाकी के दस दशमलव पाँच करोड़ रुपए इनके बीच ही बंटेंगे।
IDTV indradhanush.